नमस्कार मैं जहांगिर आलम आप देख रहे हैं कोल फिल मिरर हर पल आपके साथ सब्सक्राइब करता है कि पुलिस प्राइब करता है कि हर काम में साथ रहते हैं यह बहुत नतित आगे बढ़ रहे हैं सब्सक्राइब करता है कि पुलिस प्रसाशने तरोत्य के सब्सक्राइब करता है कि अधिन आपके सब्सक्राइब करता है जानते परेशी जे मार्चेंट चेंबर ऑफ कमर्स दूजु तो आजे एड़ा दूजु नहीं खुब भालो उद्धोग नाए यह बहुं भालो भालो काज़ पड़े तो आमार आमी जेखाणे थाकी शाथारवन तो शाई जागाटागा आमी नीजेल मोने गोड़ी तो आमी गोल्डीकोव आमी नीजेल जागाप बले ही भाभी तो एकाटकाट कीचु भालो उले आमार भालो लागे खाड़ा भले तेमनी खाड़ा भलागे तो आमी चाईबो एरकम प्रत्तेक्टा भालो भालो काज़ हो जाते आमी अम्छो ग्रोल कत्त बारी आमी आपना देर पासे सब्षमाई आछी सब्षमाई आपना देर पासे सब्षमाई जेकना प्रयोजने आमा के डागबे नामी चोले आजबो सुखेतीन नाथागते पारा दुखेतीन निष्टरी थाक बर ना देर पासे सबाई भालागों माँचकार साभी सब्षमाई प्रत्तर पलोस बंदल आईसी नियामधपूर एकाने उपस्तित मारणियो आईसी कुर्णि साहिब एचाराव नियामधपूर मार्चिन चेम्बर ओफ कॉमर्स और इंडर्स्ट्रीट प्रिस्टिन साहिब एबंग समस्टों सब्ल के अमार्खों बांतोरिक शुबेच्छा तो आमी आज गे एकान उपुर्थ तो एक्ट्रा कथा बोलते चाहिए अमी एक हैने मोटा मोटी 2019 मार्चिन चेम्बर ओफ कॉमर्स और आमी देखे हैस्जी नियामधपुर्ण मार्चिन चेम्बर ओफ कॉमर्स प्रोति निवाँ तो अल्डाइन कीचु ना कीचु एक्टिबीटी पुर्टे थागे एबंग सेटा जन्नकोनेर कोल्याने जन्ना सेटा काल्चरल कोनो प्रोग्रामी हो आमी समस्तो दिप्ते के देखेची प्रोति निवाँ तो आक्टा सोशाल उएलफेर प्रोग्राम एरा कोड़े थागे जाज़नों आमी आंतोरिख्वाबे सुबचे जानाई एबंग आमी चाईबो एई जे कर्म कांडो इनारा चालिए जाज़े एबंग एर सुफल आपामर नियामत्पूर बासी गन सबाई के एर सुफल डा भोग कोड़ने पार आपार एटाव जानाई एई नियामत्पूर्चेम्बलो कमार्ज आरो एक्टार प्रोजेक्ट हादे निये छे जेटाग तुप्सिंकरी बास्तोबाईता होवे शेटावचे आमादे नियामत्पूरें मुद्धे फिविंदो जाएगा थे सिच सिची जिबी क्यामरा इंस्टलेशन ने एर आप्टार प्रोजेक्ट आमादे रहते नियामत्पूरें मुद्धे एजे बिमिनो दाओने चुडी एजे क्राइम कोलो शेकलो डिजेक्षान आमादर कुछ पाने सुभी दाओ तो ताही जोने आमी आमान मुद्धाई कुछ बाथाई जानाई दियामा फोर्चे मेरों कमर्स के और शको मदद करें जली सी जली ट्रीटमेंट करके घर जाने की वेवस्ता रहें तैंक्यू अब यहां पे जिए पाठाटर हैं जो नीचे बिश्चेशन में जो करवाया है बहुत इस तरहनी कदम है और हम दे करें है बहुत अच्छा भी रहोगा है जिनरली जो में बिमारी है बच्चों में रिप्रेक्टी बेरर होता है चिसमें जरूत उतों होती है पूल्ड एज में कट्रेक्ट होता है सबसे मॉस्ट को हम लोग देख रहे हैं जो कट्रेक्ट इसक्रीन करेंगे को ले आके मुद्याविंद का ओपरेशन कम पैसे में या फिरी करेंगे बिल्कुल नए लोगों के लिए जादा मुबाइल जादा कम्प्यूटर का जो जबाना है उससे थोड़ा बचके रहे हैं और बहुत नस्दीक से ना देखें टेविल चेर लगा के पड़ें और ग्राउंड में खिल ले जाए बहुत जादा वीडियो गेंपे द्यान नहीं द दान गंदा बहुत है क्योंकि लोग अवेर नहीं है इस बात को लेके कि उनको दान साफ रखना चाहिए तो गंद की बहुत है दातों में जिसकी वज़े से दान फिल भी रहे हैं और कीड़ा लगा हूं साथ में के लिए जादा प्रॉप्रिक्शन के लिए क्या करना अचेय'll Garlos करना ज़िए पुड़ी सी सफाइं पर ध्यान देना चाहिए और कुलाए ला दॅंक से करना चाहिए कहाने कि पाद थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए दाचों पर लुग दाटों को बिलकुल इंगनोर कर देते हैं लगता है पार्टी के लिए औंग है अर चाह का माइगरेन है, जिनको डिस्क का प्राब्लम है, हेडेक है और बहुत है जिनके टूमर्स है इनको हम डिटेक्ट करते हैं कि और हमारे हॉस्पिटल में रफर करते हैं और जो एडवांस ट्रीटमेंट है सारा इहीं पे हो जाता है आज कलकता जाने कि इसेंट में क्या हम लोग देख रहे हैं, नेरों को क्या प्राब्लम देखा ज़ता है और उनका बच्चों का भी है, जो मेंटल डवलप्मेंट नहीं होता है बार बार मिल्गी होके तो फसर को कोई मेसेज है कि लोग क्या करें को नेरों को प्राब्लम बहुत कॉम हो अचलि यहाँ पर जो एरिया है पहले तो इनको स्पेशलिस्ट के पास ट्रीटमेंट के लिए जाना चाहिए को कि नीउरो एक सुपर स्पेशालिटी डिपार्टमेंट है तो अट करना चाहिए तो यहां पर जितना कर सकते हैं हम लोग करते हैं बाकी उनको प्रॉपर जगह भीजते हैं जहां पर हो सके तो एक प्रॉपर चैनल हम लोग डेवलप किये हैं तो हम लोग चाहते हैं कि गरीब से गरीब पेशेंट को जितना हो सके उतना मदद करें प्रॉब्लम तो वही है, हार्ट अटेक और एंजाइना, कोलेस्ट्रोल, ब्लड प्रेशर, डाइबिटीज, यही सब प्रॉब्लम जो मेन है, सब जगह है, वही यहां भी है, और बेसिक बात है कि यहां पे पेशेंट्स को अइवेरनेस उतना नहीं है, उतना जानकारी नहीं ह कि क्या तकलिफ होने से कहां जाना चाहिए, कितना सीरियस मामला हो सकता है, हाट का बिमारी तो आपको मालूम है कि बहुत जानलेवा सिद्ध होता है, इसलिए हमेशा पेशेंट को अवेर रहना चाहिए, क्यों क्या होता है, हम लोग एक चीज़ देख रहेंगे, हमारे यहा ट्रीट्वेंट कराने में अच्छा लगता है, तो ऐसा मतलब बना हुआ है कि लोग वेलोर और बैंगलोर यह सब जाना ज़्यादा पसंद करते हैं, अच्छा अच्छा है, सभी है, डॉक्टर है, हॉस्पिटल है, सब कुछ है, फिर भी मतलब वही मैंने बोला ना कि जानक सब्सकारी नहीं है, और इस तरह से डॉक्टर्स और हॉस्पिटल्स लोगों तक पहुच नहीं पाएं है, अवेरनेस की कमी है, अच्छा अच्छा की कोरगा में कि तो लोग पडिसेबिट किया है, पेशेंट के बारे में आप पूच रहा है, पेशेंट तो रेजिस्टेश आई ही रहा है, हम लोग को एक लिमिट सोचे थे कि एक सो, डेट सो, दो सो पार, लेकिन हम लोग को एक लिमिट तक जाना पड़ेगा, क्योंकि सुबह से क्याम चल रहा है, अभी तक तो कम से कम 170-80 पेशेंट्स क्रॉस कर चुके हैं, रेजिस्ट्रेशन, आप तो बिंजी स एक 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 जामपल सेट करें कि हम लोग भी समाज के साथ जूड़ित है, आजकल के लोगों को गलत फहिमिए है कि बिजनसमें सिर्फ अपना धंदा देखते हैं, और सोचल रिस्पॉंसिबिलिटी नहीं देखते हैं, लेकिन हमारा ये लक्ष है, लोगों की धारना है, उसे भूल साबित करना, कि नहीं, चेंबर या वेपसाई जो है, हमेशा सोचल वर्क में आगे राता है, लोगों को रिस्पॉंस कैसा में लिए? वो तो लोग ही बताएंगे, आज तो जितने भी पेशन से हमने पूछा है, या लोगों से पूछा है, सबसे पॉस्टिव रिस्प जो कि Apollo Medical चलाते हैं, उन्होंने मेरे से पूछा कि इसमें क्या free medicine भी बाटा जाएगा, क्या? तो हमने बोला कि ये होगा कैसे है, तो उन्होंने बोला कि अगर आप चाहो, तो मैं अपने तरफ से कर सकता हूँ, तो ये Apollo Medical के सोजनने से, वो मेरे पूछ फ्री medicines प्रवाइड करने के लिए ready हो गया, तो हमने पूछा कि आप वो किस तरह की medicines देंगे, तो उन्होंने डॉक्टर से कंसर्ड करके कि क्या-क्या medicines प्रिस्काइब हो सकती है, उनका उस आप से medicines को जगाल किया गया, और उस हिसाब से हर एक patient को इलाज के बाद free medicines उस आप से provide कर पूरा का पूरा मेरा टीम है, जिसमें बहुत से members है, जो हमारी नहीं executive committee है, तीस तीस लोगों की, वो बहुत ही active है, हर चीज में चाहे वो आर्थिक हो, चाहे वो social responsibility के हिसाब से हो, चाहे वो अपने मतब करम के हिसाब से हो, तो सब तरफ से उन्हों बहुत जारा स्योग किय है, आप देख सकते हैं, सारे के सारे members नीचे registration counter में यहाँ वहाँ लगे हुए हैं, इसलिए हम उनको सबसे जादे बहुत बड़ी मतब उपलबदी और उनको सब आशी देंगे, कि उन्होंने हमने को मदद किया, प्रोटसाइद किया, प्रेसिदेंट सेकेटरी तो सिरफ कर स सिसी टीवी कैमरा के लिए कि हम लोगों बोला जाए प्रसासन के तरफ से तो हमारी मीटिंग्स चल रही है, तो भगवान की दया से हम लोग कोशिश कर रहे हैं, कि अगर वो प्रोजेक्ट को हम सफल कर पाए, तो उससे बड़ी बात और कुछ हो नहीं सकती है, तो देखा ज अगरेंट में आप सामी में के सा लग रहा है, तो बहुत अच्छा हुआ है, इन फाक्ट शेमर्ट के तरफ से जो इनिशेटिव साच इंजी ने पूरे टीम ने उनका लिया है, इस वेरी नाइस अर्रेंजमेंट, इन फाक्ट जिस दंसर में देख रहा हूं, पीशें बहु जो एक्सपेंसेज होता है, वो प्रिवेंट टो होता है, 90% क्यूरिटिव पे होता है, जो कि क्यूरिटिव के परसेंटेज बढ़ा दिया जाए, तो इतने लोग बिमारी ना पढ़े, इस लाइक हमनों गाडी में सीट बेल्ट पहनते हैं, सीट बेल्ट पहनने की तरह है, तो हैल चेकप करना या अपना प्रिवेंटिव चेकप करना, इस लाइक वेरिग सीट बेल्ट फॉर सेफटी, एक्सिडेंट ना हो, या दिरशली परिशानी होने के बाद, ऑस्परिल जाने में खर्चा पर जादा होता है, परिशानी भी जादा होती है, अगर हम लोग फेट नहीं करें, वो सब बाहर जा रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए, इस चीज के बारे में, अगर आप देखना चाहें, तो अगर हम लोग का फेट डॉक्टर्स पर तोड़ा कम गया है, जो कि बहुत गलत है, देखिए, अच्छे लोग, बुरे लोग हर कमुनिट करते हैं, दोक्टर तो अपना काम करते हैं, कोई डॉक्टर नहीं चाहेगा, क्यों पेशिंट के कुछ परिशानी हो, कुछ खती हो, बट इस समय स्टेट ओप मैंट पेशिंट के ऐसी रहती है, कि वो लोग डिस्टर्ब्ड रहते हैं, में इंदिया, आइधिन का रोल है, अ हमने इस साल भी MRI मिशीन एड़ किया है, हमारा, यह हमारा प्लांट पे था, इन फ्यूचर हम लोग यहां पर कैंसर लेकि कुछ काम करना चाहते हैं, विकॉस कैंसर जिस तरीके से हमारे देश में आ रहा है, हम लोग उसके लिए प्रिपेर्ड नहीं है, पुरा देश ऑफ गता है, हम लोग लग लास्ट यरश्ट में कारीबों के लिए, हम लोग लोग लास्ट इयर, एक सो चालिस हैल्ट चकाप कैम किये थे, और यह प्रेवेंट्टिव है चेकप काम क्पलीट्ली फ्री होती है, जहां स्पैसलिस जाते हैं, डॉक्र जाते हैं, आई से लेकि आज भी आप देख सकते हैं, आई है, डेंटल है, आडियोलोजी है, नियोर सर्जरी है, सारे चेकप्स फ्री होते हैं, वो भी सुपर स्पिश्लिस कंसल्टेंट के त्वारा है, लास्ट यह हमने एक सो चालिस कैम्स किये थे, अलॉंग विद आट सिर्फ प्रिवेंटिव हेल् कोई अगर गरीब पेशन्ट आता है, हमारे डेपार्टमेंट में एक डेपार्टमेंट अलोकेटेड है, जिसको हम लोग एचल जी स्वास्त योजना के अंडर बोलते हैं, कोई भी अगर गरीब पेशन्ट आता है, उनको मुफ्त चिकित्सा दी जाती है, इंफाक्ट इस नहीं लगती, कम्प्रीटली फ्री ट्रीटमेंट होता है, यह योजना लास्ट एक साल से चल रही है, अल्रडी लास्ट येर हमने अल्मोस्ट बोल सकते हैं, 30-40 पेशन्स को फ्री सर्जरी प्रवाइड कर लिए, कम्प्रीटली होता है, उसमें कोई चार्ज पेशिक होन सब्सक्राइब करते हैं, वाकिए समाज के लिए बहुत बड़ी बात होती है, जो गरीब हमारे माँ बहने आई हैं दूर दुरास से, उनको इलाज के लिए पैसे नहीं होते हैं, और यह इतना बड़ा काम कर रहे हैं, अब यह काम सभी के बस की बात नहीं है, संभाव भी न सब्सक्राइब करने के लिए बहुत सार पैसे खर्च करना पड़ता है, और आज आम लोगों को गरीब हो रहा है, इससे बड़ा बात किस हो ही नहीं सकता है, जो लोग यह प्रोगाम उर्गानाइज के हैं, उसके लिए क्या मैसेज हैं, हम विस्नेस कर्ट से वो इनके प्रे कुल्टी मेदर पांडिसन जनलर से लिए हैं, यहां पर जो लोग गरीब लोग बेडिसिल ले रहे हैं, उनकों देख का लग रहा है, बहुत खुशी हो दी है, कि हमारे संचल में ऐसा काम हो रहा है, और हम सभी संस्था से रिक्वेश्ट करेंगे, कि आईए हम सब एक साथ म आएंगे, और हमारा विश्वास है कि सभी हम संस्था हैं, हमारे साथ आएगे और इसके हम को आगे आने वाले दिने में, जो आज 500 पेसेंट देख रहे हैं, 5000 पेसेंटों का फ्री इलाज करवाने में हमारा प्रयास रहे हैं, आपका नाम क्या हुआ है? अमित कुमार गरवा अपना बायुसाइक दायत्तों के साथ साथ एक समाजिक दायत्ती के तरफ भी बढ़ रहा है, तो अच्छा लगा, खासकर इनलों का ये ठीम था कि विजो परवर्टी लाइन के लोगों के लिए ये केम्प हम लोग आजुजित कर रहे हैं, इसमें के एक लिए शो बाजी का प्रगाम में था कि यहां पर आना डाक्टर को कोई भी दिखा ले, उनका यही परियास था, और खासकर हम इनकी टीम को बढ़ाए देना चाहेंगे, इस साल इनलों के लिए कमिटी बनी है, और उस साही कारगता इनके साथ में दूड़े हैं, और उनका ये परियास देकर प्रगाम में परियास करने से इसका सार्थत प्रियास देकर आप अज कर आप प्री हेल्ट चेकप केम्प होगा, वहां पर हम लोग देख रहे हैं कि आप दवा फ्री में दे रहे हो, कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है, सोशियल कोज है, मन में आए था कि हमेशा तो बेचते ही हैं, और जो इसे साब से दवा का दाम बढ़ रहा है, तो गरीब लोग खरीद नहीं पाते हैं, ऐसा मौका मिला है, तो मेरे तरब से जितना बन पाया, तो उसी में हम सोचे कि अपने त कि मांग मैं है, आप लप्षेंबर और कॉमर्स से ऐसी बात हो रहे थे, उनके सेक्रेटरी से, वो बोले हम फ्री हेल्थ पेर केम्प करेंगे, तो उसमें वो लोग दवा का फेसलिटी नहीं कर रहे थे, मेरा कुद का मेडिकल सॉप है, कहां पे सॉप है अपका मेडिकल? अब तक ट्रीटमेंट हो चुका है, सबको आप लोग मेडिसिन दे रहे हैं, किसके से दे रहे हैं मेडिसिन आपका? लगबग जो रिक्वारिमेंट इसा पूरा करता है, जितना मैं अरेंज कर पाया, वो सब सारा दे रहा हूं, 100% तो देना संभव नहीं है, तिर भी आप ल देख रहे हैं, करीबों को चेहरे पे जब मुस्को रहाट देख रहे हैं, दवा लेते वे तो कैसा मच दो रहा हूं? उसी के लिए कर रहे हूं, उसी के लिए कर रहे हूं, क्या नहीं हूँ आपका? मेरा आलोग गवेंग का, अपोलो मेडिकल मेरे प्रोक्राइटर है